हेलो दोस्तों तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी और आलू का पहुत ही टेस्टी चटपटा नास्ता तो आप इसे 8-10 मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं तो चलिए रेशिपी शुरू करते हैं तो मैंने या एक पैन रख दिया है तो पैन में हम डालेंगे 2-3 चोटा चमच सोया बीन ओयल तो आपकी घर में जो यूज होता हो तेल वही ले लिजेगा आदव चोटा चमच इसमें हम डाल देंगे जीरा तो जीरा को चटक जाने देंगे एक से तेर चमच इसमें हम पच्फो रंत कलउजी अजवाइन सरसो के में दाने मिठी के दाने और सौफ मिले लेंगे तो इन शारी चीजों को लाल हो जाने देंगे चटक जाने देंगे और जैसी लाल हो जाएबां उसका हम बारी कटा हुदश गया प्याज को हम awards paris के lead लिए भून लेना est dh.fr से हम भून लेंगे आलो की स्टफिंग तो आपने कई बार कई तरीके से बनाए होंगे लेकिन एक बार आप इस तरीके से जरूर बनाएगेगा बारी कटा हुआ हरी मिर्च लिया है बारी कटा हुआ तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे चला लेंगे इसे हम और बस एक से डेज मि छूका है तो अब इसमे हम 1 फोर्थ में डाल देंगे विदी का पाउडर नोय– लुद्ध. किचन कींग मसाला पाउडर in लुअरह वंदाल धाती अंधू अर्धिन काम यहीर। और इकमोनलो मपलादी माखती तक अच्छा पनन दोटारी, बस गैस का फ्लिम बिल्कुल आप लो रखेगा जब भी मसाला आप आड़ कीजिएगा तो बस आदे से एक मिनट के लिए इससे हम भून लेंगे और देखी आदा मिनट हो चुका है तो अब इसमें हम आलू डालेंगे तो मैंने यहाँ 500 ग्रम आलू को बोईल करके अच्छे से मैश कर लिया है तो वह हम डाल देंगे तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि नीचे से मसाला हमारा जले ना तो पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं फिर इसमें हम बागी चीज़े आड़ करेंगे यह स्टफिन बहुत ही चटपटी बनती है बहुत ही तेस्टी बनती है तो नमक इसमें हम स्वात के अनुसार डाल देंगे तो एक बारा चमच मैंने इसमें नमक एड़ किया है तो नमक स्वात के अनुसार डाल देंगे चिली फ्लेक्स तो बारी कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डाल देंगे हम तो धनिया पत्ता मैंने थोड़ा सा जादा लिया है तो गैस का फ्रेम बंद कर देते हैं तो अब चलते हैं अगले स्टेप की तरफ तो मैंने आए गैस पर फिर से पैयां रख दिया है इसमें हम डालेंगे दो से तीन चोटा चमच सोया भी नॉय तीन जैसी गर्म हो जाएगा और चोटा चमच चीरा डाल देंगे आदर चोटा चमच अजवाइन डाल देंगे बरी कटा हुआ हरी मिर्च हम डाल देंगे सारी चीजों को मिक्स कर देंगे चला लेंगे से हम और जैसी थोड़ा लाल हो जाएगा इसमें हम डालेंगे दो कप पानी तो जिस कप से आप सूजी लेंगे आप उसी कप से पानी ले चिली फ्लेक्स चमची नमक दाल दीजिए और बड़ी कटा हुआ हरा धनिया पता हम डाल दीगी भेस बोलना है मिक्स कर लेंगे एक तारि की दम लोगा हुआ है और जाहते हैं पानी दाल दे जाया पहुआ तो उसे शिरी तो च म इसाले केंकर तो लिए कशना दे कर लोगा है कि मीडियों में कर भी मींकश कर ले इसे पका लेना है जब तक यह डो की फॉर्म में ना आ जाए और देखिए सूजी को पकते हुए डेज मिनट हो चुक्या है तो सारा पानी सूजी ने अब्सॉप कर दिया है लेकिन अभी यह काफी सॉप्ट है तो हमें इसे दो मिनट के लिए और पका लेना है तो जब आप इ इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे तो इस तरीके से निकाल लेते हैं और निकाल लेने के बाद सूजी को हमें बिलकुल आटे के तरह गूत लेना है देखिए विल्कुल हातों से अभी सूजी थोड़ा-थोड़ा गढम है तो इसी टाइम पे आप अच्छे से गूत लि जतना बड़ा लिया है देखिए इस तरीके से हम बेल लेंगे और लेने के बाद इस तरीके का हमें कटोरी लेंगे और इसे हम पूरी की साइज काई कट कर लेंगे तो इतने बड़ी रोटी में दो ही पूरी हमने काटकर निकाला है अगर आप ज़्यादा बढ़ा बेलेंगे तो ज़्यादा मातरह में पूरी निकलेगी देखिए इस तरीके से तो बाकी साइड वाले आटे को हम निकाल करके साइड में रग देते हैं फिर दूसरा हम स्टाफिंग त्यार किया था तो बिल्कुल इस तरीके से स्टाफिंग को हम साइड में रखेंगे और दूसरे साइड से इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे तो देखिए इस तरीके से हमें नास्ता बनाना लेना है तो दूसरा भी हम इसी तरीके से कर लेंगे तो स्टाफिंग sì तो दोनों साथी कर लेंगे तो पूरा हमें कुछ नहीं लगाना है बिल्कुल हलका सा आतों तो दोनों नास्ता में इस तरिके से कट लगा है और इसẩई के से मैं इस अ nous कर दिया है चली अब हम गैस की तरफ चलते हैं इसे सहीक लेने तो में दालेंगे तूसे基本 चोटा ज्म % soya कabel नास्ता डाल देंगी और नीचे से जैसे लाल हो जाएगा इसे हम पलट लहें हैं यह नास्ता बहुत ही टेस्टी चट-पटा बनता है एक काफी टेश्टी ही लगता है और हेल्दी भी होता है तो सूस्ती से जरूर नास्ता बनाईएगा और देखिए दूसरे साइट से तो इसे हम निकाल लेते हैं उपाँ लगत हैं तो इस तरीके से जरूर बनाईगी का तो चलिए अभी से हम सौबी कर लेते हैं और यह लिजिए सुझी का और आलो बना हुआ बहुत ही की चट्पटा कुरूरा नास्टा बनकर तेयार हो गया है तो देखिके मैं आपको एक उठ कब पर दर दिखानी हो कि ये नास्ता हमारा कैसा बना है दिखी veripl civ थे नास्ता है अब हूं डिक भीश्टा दर गॉर्ट करें Heat दहाइब ध्याइब है तो जरूर्ट ट्राइब किजिएगा वीडियोध